नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की primetime खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। शिवसेना नेता संजय राउत शुक्रवार दोपहर करीब 12 बजे ईडी के ऑफिस पहुंचे। बता दें कि संजय राउत को जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए बुलाया गया था। संजय राउत ने ईडी ऑफिस के बाहर कहा, मैं एक नीडर व्यक्ति हूं क्योंकि मैंने अपने जीवन में कभी कुछ गलत नहीं किया। ये सब राजनीतिक है, इसके बारे में हमें बाद में पता चलेगा। फिलहाल मुझे लगता है कि मैं एक न्यूट्रल एजेंसी में आ रहा हूं और उन पर मुझे पूरा भरोसा है।
ईडी ने पात्रा चौल जमीन घोटाला केस में पूछताछ के लिए संजय राउत को 29 जून को हाजिर होने का नोटिस जारी किया था। इसके बाद संजय राउत के वकील ने मुंबई ईडी ऑफिस जाकर पेशी के लिए मोहलत भी मांगी थी, लेकिन उन्होंने डॉक्यूमेंट पेश करने के लिए कम समय मिलने का हवाला दिया था। ईडी ने संजय राउत से पात्रा चौल जमीन घोटाले से जुड़े दस्तावेज भी लाने को कहा गया था। इससे पहले उन्होंने सोमवार को ईडी के समन को साजिश करार देते हुए ट्वीट भी किया था। अब मैं समझता हूं कि ईडी ने मुझे समन क्यों भेजा है। अच्छा है, महाराष्ट्र में बड़े घटनाक्रम चल रहे हैं। बाला साहब के हम सभी शिवसैनिक एक बड़ी लड़ाई में शामिल हो गए हैं। ये साजिश चल रही है, मेरी गर्दन भी कट जाए तो भी मैं गुवाहाटी के रास्ते पर नहीं जाऊंगा। चलो मुझे गिरफ्तार करो। जय महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र में सियासी उठापटक के बाद पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने पहली बार चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को शिवसेना का सीएम मानने से साफ इनकार कर दिया है। साथ ही कहा है कि अगर भाजपा पहले ही ऐसा कर लेती तो राज्य में महाविकास आघाड़ी की कोई जरूरत ही नहीं पड़ती।
उद्धव ठाकरे ने कहा, जो कुछ भी कल हुआ है उसके बारे में मैंने अमित शाह से पहले ही कह दिया था। हम भाजपा शिवसेना के गठबंधन में ढाई साल के लिए शिवसेना का मुख्यमंत्री चाहते थे। अगर वो पहले ही इसके लिए तैयार हो जाते तो यहाँ महाविकास आघाड़ी की जरूरत ही नहीं पड़ती। उन्होंने कहा कि मेरा गुस्सा मुंबई के लोगों पर ना निकाला जाए, मेट्रो शेड का प्रपोजल नहीं बदले, मुंबई के वातावरण से खिलवाड़ ना करे। उद्धव ठाकरे ने एकनाथ शिंदे की सरकार बनाने के तरीके पर भी सवाल उठाया है। उन्होंने कहा, जिस तरह इस सरकार का गठन किया गया और कथित रूप से शिवसेना के कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बनाने की बात कही जा रही है, यही बात मैंने अमित शाह से भी कही थी। ये सब कुछ सम्मानजनक तरीके से भी हो सकता था। उस वक्त शिवसेना आधिकारिक रूप से आपके साथ थी, लेकिन अब मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे शिवसेना के सीएम नहीं है।
पैगंबर मोहम्मद पर विवादास्पद बयान देने के मामले में आज सुप्रीम कोर्ट ने भाजपा की निलंबित नेता नुपुर शर्मा के खिलाफ सख्त रुख अपनाते हुए कड़ी टिप्पणी की है। कोर्ट ने नुपुर शर्मा को कड़ी फटकार लगाते हुए उन्हें टीवी पर आकर पूरे देश के सामने माफी मांगने के लिए कहा है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को भी कड़ी फटकार लगाते हुए कहा कि आपने इस मामले में क्या किया है।
मिली जानकारी के मुताबिक कोर्ट ने विवादित बहस को दिखाने वाले टीवी चैनल और दिल्ली पुलिस को फटकार लगाते हुए कहा, दिल्ली पुलिस ने क्या किया, हमें मुंह खोलने पर मजबूर मत कीजिए। टीवी डिबेट किस बारे में थी, इससे केवल एक एजेंडा सेट किया जा रहा था। उन्होंने ऐसा मुद्दा क्यों चुना जिस पर अदालत में केस चल रहा है। कोर्ट की फटकार के बाद नुपुर शर्मा की तरफ से पेश हुए वकील मनिंदर सिंह ने कहा कि नुपुर अपने बयान पर माफी मांग चुकी है और उन्होंने इसे वापस भी ले लिया है। इस पर कोर्ट ने कहा कि माफी मांगने के लिए तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इसके साथ ही कोर्ट ने नुपुर के खिलाफ दर्ज मामलों को दिल्ली ट्रांसफर करने से इनकार कर दिया है। इसके बाद उनके वकील ने याचिका वापस लेने की इजाजत मांगी थी तो कोर्ट ने इसके लिए उसे मंजूरी दे दी।
राष्ट्रपति चुनाव को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने हमसे पहले बात की होती तो हम द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करते। अगर बीजेपी ने सूचित किया होता कि वो एक आदिवासी महिला को उम्मीदवार के रूप में देख रहे हैं तो हम उसका समर्थन करते। हम चाहते हैं कि राष्ट्रपति चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से हो।
मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने शुक्रवार को कोलकाता में इस्कॉन मंदिर में पूजा अर्चना की। सीएम जल्द ही यहां से रथ यात्रा का उद्घाटन भी करेगी। इसी दौरान उन्होंने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर कहा कि मैं दुखी महसूस कर रही हूं, लेकिन द्रौपदी मुर्मू की स्थिति ज्यादा बेहतर है। हम भी उनका समर्थन कर सकते थे अगर बीजेपी ने चर्चा की होती, लेकिन अब मुझे वही करना होगा जो पूरा विपक्ष करने का फैसला करेगा। बता दें कि राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू है और विपक्ष की ओर से पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा मैदान में है। यशवंत सिन्हा का नाम सीएम ममता बनर्जी ने ही आगे किया था। यशवंत सिन्हा टीएमसी के उपाध्यक्ष थे और राष्ट्रपति पद के लिए उनके नाम की घोषणा होने से पहले ही उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया था।
नगरीय निकाय चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश की 16 नगर निगम, 76 नगर पालिका और 255 नगर परिषदों के लिए संकल्प पत्र जारी किया है। संकल्प पत्र मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने जारी किया। कोविड पॉजिटिव होने की वजह से वीडी शर्मा अपने निवास से ही कार्यक्रम में वर्चुअली जुड़े। पार्टी के कार्यक्रम से प्रदेश के प्रत्येक नगर निगम, नगर पालिका और नगर परिषद में महापौर और पार्षद पद के लिए प्रत्याशी भी वर्चुअली जुड़े।
बीजेपी ने आज ग्रीन संकल्प कार्यक्रम आयोजित किया था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में पार्टी के पार्षद और महापौर प्रत्याशी ने अपने वार्ड, अपने नगर और अपने महानगर को हरा भरा स्वच्छ रखने और प्रदेश की जनता के कल्याण और विकास का संकल्प लिया। इस दौरान बीजेपी ने प्रदेश के स्थानीय निकाय सामान्य निर्वाचन 2022 के लिए संकल्प पत्र में 21 मुद्दों को शामिल किया है। खास बात यह है कि इन मुद्दों के अंतर्गत गुजरात को म्युनिसिपल कमिश्नर सिस्टम को अपडेट किए जाने का संकल्प लिया गया है। संकल्प पत्र में कहा गया है कि राज्य में नगरीय प्रशासनिक व्यवस्था को प्रभावी बनाने और निगरानी तंत्र को और बेहतर करने के उद्देश्य से गुजरात राज्य के प्रशासनिक ढांचे की तरह रीजनल म्युनिसिपल कमिश्नर की व्यवस्था की जाएगी। वहीं वाटर सप्लाई के लिए 20 साल का प्लान तैयार होगा।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने जनता को दिए गए अपने वादे को पूरा करके कहा कि उनकी सरकार शुक्रवार यानी आज से हर घर को हर महीने 300 यूनिट मुफ्त बिजली देगी। उन्होंने कहा कि पिछली सरकारें चुनाव के दौरान वादे करती थी और उनके वादे पूरे होने में पाँच साल बीत जाते थे, लेकिन हमारी सरकार ने पंजाब के इतिहास में एक नई मिसाल कायम की है।
दरअसल सीएम भगवंत मान ने कहा कि आज हम पंजाबियों को दिए गए एक और गारंटी को पूरा करने जा रहे हैं। आज से पंजाब के हर परिवार को हर महीने 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिलेगी। 2022 के पंजाब विधानसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी द्वारा किए गए प्रमुख वादों में से ये एक वादा था, हर महीने हर घर में 300 यूनिट मुफ्त बिजली देना। आप नेता और राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने कहा कि पंजाब लोगों को मुफ्त बिजली मुहैया कराने वाला दिल्ली के बाद दूसरा राज्य बन गया है।
primetime खबरों में आज के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों की और भी अधिक जानकारी के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।